हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू जेस्यम इंस्टिट्यूट आज की वीडियो में हम जो मैट्री के कुछ प्रिवेस एर मेम्री बेस्ट कोश्चन रिसकस करेंगे यह हमारा वीडियो का पार्ट वन है लेट्स टेकिट वन बाइवन फर्स कोश्चन हमारा कहता है थे एक्सटरनल वाय सेक्टर्स ऑफ एंगल बी और एंगल सी ऑफ ट्राइंगल एबी सी मेट अट पॉइंट पी ट्राइंगल की बात हो रही है तो ड्राग को लेते हैं कि अगल एंगल एबी सी हमारा रेंगल एंगल ए बी शी को यह एंग पार मीट करें और पॉइंट पॉइंट पी पे इफ एंगल बी एसी इंगल इस एंगल इस एटी डिग्री हमें गिवन है और पूचा हुआ है वाट इस एंगल बी पी इस यह में निकाल ला है अब यहां पर अलड़ी एक उन्चेप्ट लिखा हुआ है अब धिहां से देखेंगे तो इस कॉंसर में हमारा एंगल बी ओ सी होता है नाइंटी डिग्री माइनस हाफ ऑफ एंगल एक्स एक्स क्या है यहां पर एंगल बी एक्स एक्स क्या है यहां पर एंगल बी एक्स क्या है यहां पर एंगल बी एक्स क्या है यहां पर एंगल बी एक्स क्या हमारा होता नाइंटी डिग्री प्लस हाफ ऑफ एंगल x ओके तो इस कॉंसेप्ट को यूज करके अब डिरेक्ली इन कोजिशन का आंसर बहुत ही इजीली दे सकते हैं और इस कोजिशन में हमें पूछा हुआ है एंगल बी पी सी ठीके यह क्या है हमारा 90 डिग्री माइनस हाफ अब आफ ऑफ एंगल ए और एंगल यहां में दे रखा है 80 डिग्री तो वह वैल्यू पूट करके हाँ पर आ जाएगा 90 डिग्री माइनस 40 डिग्री देट इस 50 डिग्री जो कि इस कोजिशन का करेक्ट आंसर है ए ओप्शन ओके चिले नेक्स क्रेशन देख लेते हैं नेक्स क्रेशन में भी हमरे पस ट्रयांगल की बात हो रही है अब शर्मेंगल है और बिजरी को प्रोडूस किया रहा है दी तक कि यह कह रहा है यह क्रेशन साइट बीसी औफ ट्रैंगल A, B, C produces 2D, और एंगल A, C, D की वैल्यू दे रखी है, 108 डिग्री, और पूछ, बोला है, एंगल B is equal to angle half of angle A, ये भी दे रखा है, और एंगल A की वैल्यू पूछ ही है, ये हमने निकालनी है, तो हमें पता है, कि एंगल B, C, D, जो है, ये हमारा, क्या बना रहा है, linear combination है, line है, तो यहां से हमारा angle C के निकल जाएगा, 180 degree, minus 108 degree, कितना हो जाएगा, 72 degree, angle C तो हमें मिल गया, अब, किसी भी triangle के तीन हो एंगल का सम क्या होता है, angle A plus angle B plus angle C is equals to 180 degree, always, right, अब angle A हमें निकालना है, angle B भी हमें दिया हुआ है, half of angle A plus C हमने निकाल लिया, 72 degree is equals to 180 degree, तो इनको solve करके, इसी question को solve करके, हमारा angle A के निकल क्या आता है, 72 degree, जो कि हमारा answer है, which option, D option, okay, तो हमारे second question का answer क्या हो गया, D option, 3rd question है, A, O, B और 3 points, ठीक है, E के line में, 3 points है, A, O, B, and angle C is a point not lying on A, O, B, C एक point है, जो कि A, O, B पर लाई नहीं कर रहा है, मतलब कि वो कुछ angle बनाएगा, A, O, B के साथ, ठीक है, अब उसने दे भी रखा है, if angle A, O, C is equals to 40 degree, यानि कि C यहाँ कहीं होगा, यह A, O, B, और C यहाँ कहीं होगा, और A, O, C के values ने क्या दे रखिया है, 40 degree, और बोला है कि O, X, O, Y और the internal and external bisectors of angle A, O, C, A, O, C के internal bisector O, X, और external bisector O, Y, ठीक है, यह O, X, और यह O, Y, external bisector है, मतलब दो equal, एंगल में divide करेगा, और पूचा हुआ है, B, O, Y की value, ठीक है, अब A, O, C, उसने दे रखा है, 40 degree, तो यहाँ से हमारा, B, O, C के निकल जाएगा, सेम, 180 degree, minus 40 degree, क्योंकि एक लाइन पर है, तो यह मारा 140 degree, ठीक है, अब एंगल B, O, Y, हमें पता है, कि O, Y, जो है, वो बाइसे कर रहा है, एंगल B, O, C को दो equal parts में divide कर रहा है, तो एंगल B, O, C, divided by 2, 140 degree divided by 2, that is 70 degree, इस question का अंसर क्या होगा है, C option, that is 70 degree, okay, next question कहता है, by decreasing 20 degree, of each angle of a triangle, the ratios of their angles are 2 is to 3 is to 5, एक triangle है, जिसकी angles की ratio है, 2 is to 3 is to 5, कब है यह ratio, जब हम हार एक एंगल को 20 degree से decrease कर देते हैं, तो कहने का मतलब, 2x plus 3x plus 5x is equal to, 3 angles का sum 180 degree, लेकिन यहां पर उसने बोला है, यह ratio मर पस कब है, जब हम 3 को 20-20 degree से decrease कर देते हैं, ठीक है, तो महार पस ही equation बन गई, यहां से x को solve कर लेंगे, क्या निकले के आएगा, 12 degree, ठीक है, अब पूछा क्या हम से, the radiant measure of original greatest angle is, और यह original greatest angle निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 5x है हमारा greatest angle, तो 5x plus 20 degree, क्यूंकि original angle में हम 20 degree आड़ करेंगे, तब हमें original मिलेगा, तो यहां से x को 12 पूट करके, हमारा क्या आजाएगा, 12 into 5, 60 plus 20, that is 80 degree, ठीक है, यह हमारा answer है, लेकिन हमसे answer radiant के form में पूछा हुआ है, तो इसको हम convert कर लेंगे, पाई बाई 180 degree से multiply करके radians में, तो हमारा answer इसका आजाएगा, 4 pi अपाउन 9, चीक है, C option इसका correct answer है, फूर्थ question का, फिफ्थ question है हमारा, हमें दो line से रखी है, I1, I2 जो की दूसरे के parallel है, ठीक है, और इस तरह से दो line से रखी है, यहां पर हम एक और line ड्रॉ कर लेंगे, जो की I1, I2 के parallel होंगे, यह हमारी I1 है, यह I2 है, इसे हम I मान लेते हैं, ठीक है, यह angle हमें X दे रख है, यह 2X दे रख है, अब देखो, यह lines parallel हैं, तो अगर इसको extend करें, तो यह इसको हम A angle मान लेते हैं, और इसको हम B angle मान लेते हैं, ठीक है, जो की हमें 75 degree यहां पर दिया हुआ है, तो हमने इसको दो parts में divide कर लिया, A और B में, ठीक है, अब यह जो X और A मारे यहां पर हैं, दो parallel lines को एक transversal line कट कर रही है, तो यह X और A कोन से angles बना रहे हैं, alternate interior angles, तो alternate interior angles की property की accordingly, X हमारा A के equal है, similarly, B जो है, वो हमारा 2X के equal है, अब A प्लस B हमें पता है कि 75 degree हमें दिया हुआ है, तो A plus B, that is X plus 2X, 3X, that is equals to 75 degree, जो की given है, तो यहां से X हमारा किया निकला, 25 degree, और YM से पूछा हुआ था, value of X, 25 degree, जो की यहां पर है, D option, which is our correct answer, ओके, ओके गाईस, आज की वीडियो में यही पर conclude करेंगे, मिलेंगे नेक्स पार्त में, कुछ और questions के साथ, thanks for watching,